अस्सलाम वालेकुम, मेरे चैनल पे आप सबका वेलकम है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बार फिर से ये हमारा street food and this is vada pav है कि ये मुंबई का एक फ़ेमस Street food है और ये बहुत ही यमी भी होता है। एज अ स्नैक्स पे आप इसको ट्राई कर सकते हैं। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, तो चलिए मैं इसको बनाना स्टार्ट करती हूँ। और ये बहुत ही ईज़िली घर पे बन जाता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पे मैंने एक पॉट लिया है, एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं टू टेबल स्पून ऑयल हीट कर रही हूँ। और जब ये ऑयल हीट हो जाएगा तो मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून सरसों और वन फोर्थ टी स्पून मैं इसमें ऐड करूँगी हींग। तो फ्रेंड्स, vada pav जो होता है इसमें सरसों ऐड करना मस्ट होता है, तो आप इसको किसी भी हाल में स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पर मैं इसे कुछ सेकंड्स के लिए ये दोनों चीज़ को मैं स्प्लटर करूँगी, सिज़ल करूँगी एंड देन मैं इसमें ऐड करूँगी हरी मिर्च और जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार हरी मिर्च को चॉप कर लिया है, आधा चम्मच मैंने जिंजर पेस्ट लिया है और आधा चम्मच मैंने गार्लिक पेस्ट लिया है। तो इसको मैं सौते कर लूँगी टू मिनट्स के लिए बिल्कुल ही लो फ्लेम पे कि जिंजर गार्लिक अच्छे से कुक हो जाएगा। तो आपको बिल्कुल फ्लेम को लो करना है और इसको स्टर करते हुए सौते कर लेना है। तो जब ये सौते हो जाएगा तो नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी वन फोर्थ टी स्पून टर्मरिक हल्दी पाउडर एंड अगेन मैं इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए सौते कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आफ्टर थर्टी सेकेंड्स मैं इसमें तीन बॉयल्ड मीडियम साइज़ के boiled and mashed potatoes add करूँगी एंड साथ ही में मैं ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून नमक। तो फ्रेंड्स, इसमें जो मैंने अब बॉयल जो मैंने पोटैटोज़ ऐड कर रही हूँ तो इसको मैंने ऑलरेडी बॉयल कर लिया था। ये तीन मीडियम साइज़ के हैं और इसको मैंने मैश भी कर लिया था। तो मैं अब उसको इसमें ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से सारे स्पाइसेस के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी। साथ ही में मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रेश कोरिएंडर। तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी हरी धनिया भी ऐड कर देनी है और हरी धनिया ऐड करने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून ये मैंने लेमन जूस है, लेमन को स्क्वीज़ कर लिया था तो मैंने वन टीस्पून लेमन जूस इसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमारा आलू मिक्सचर रेडी है। Now keep it aside. तो चलिए अब हम बैटर की तरफ चलते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक मिक्सिंग बोल में एक कप मैंने बेसन लिया है, उसमें मैंने वन टेबल स्पून चावल का आटा डाला है। हल्दी मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून। साथ ही में मैं टू पिंच ऐड करूँगी बेकिंग सोडा लाल मिर्च पाउडर मैं ऐड करूँगी one fourth teaspoon and last में मैं इसमें ऐड करूँगी नमक वन फोर्थ टीस्पून। तो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से मैं एक बैटर रेडी करना है हमको, तो इसमें वाटर आप अपने नीड के अकॉर्डिंग ऐड करें, ग्रेजुअली वाटर को पोर करें, आ, क्योंकि जो हमारा मिक्सचर है ये स्लाइटली रनिंग कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रनिंग नहीं होनी चाहिए, बस इतना होना चाहिए कि जो आलू मिक्सचर है वो इसमें प्रॉपरली कोट हो जाए। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मेक श्योर कि यहाँ पे कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए बैटर में, तो आप इसको अच्छे से मिक्स करें। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा बेसन बैटर रेडी हो चुका है, you can see. तो चलिए अब मैं आलू मिक्सचर का बॉल्स रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं आलू को बॉल साइज़ शेप दूँगी, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप, आप अगर फ्लैटन रखना चाहें तो इसको फ्लैट कर लें, अदरवाइज़ आप उसको बॉल की तरह भी शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको राउंड शेप दिया है। तो अब मैं इसको इस बैटर में इस तरह से कोट करूँगी। आपको प्रॉपरली कोट करना है और जब ये कोट हो जाए तो आप एक साइड पे ऑयल को हीट करने के लिए रख दीजिएगा और जब ऑयल बहुत ज़्यादा हॉट हो जाए तो आप इसमें वन बाय वन करके ये आलू को ड्रॉप कर दीजिएगा। ये जो हमारा वड़ा है इसको ड्रॉप कर दीजिएगा और आपको इसको फिर आपको फ्लेम को लो कर देना, मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पे इसको स्टर करते हुए फ्राई कर लेना है। अगर आप हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे तो ये बैटर जो है वो कच्चा रह जाएगा, तो हमें इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है और आपको स्टर करते रहना है। तो फ्रेंड्स you can see कि हमारे वड़ास जो हैं रेडी हो चुके हैं और क्रिस्पी भी हो चुके हैं क्योंकि मैंने इसमें चावल का आटा ऐड किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा सा कलर आया है इसका, बिल्कुल गोल्डन कलर। तो यही ऐसा ही कलर मुझे चाहिए था। तो हमारा वड़ास रेडी है। अब आप इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लें एंड इसको साइड में रख दें। तो फ्रेंड्स जो हमारा लेफ़्ट ओवर बेसन है, जो बचा हुआ बेसन है, उसको मैं आ, थोड़ा सा हल्का सा वाटर ऐड करके उसको हॉट ऑयल में इस तरह से मैं उसको पोर कर दूंगी, तो ये हमारा चूरा बन जाएगा। तो vada pav में चूड़ा, जो हमारा चूरा होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस तरह से आप उसको हॉट ऑयल में चूरा को बना लें, रेडी कर लें और आपको उसे स्टर करते रहना है क्योंकि जो चूरा है वो ब्लैक नहीं होना चाहिए। तो गाइज़ you can see कि यहाँ पे मैंने चूरा को रेडी कर लिया है लिया है। तो चलिए अब मैं ड्राई गार्लिक चटनी रेडी करती हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर फाइव टू सिक्स क्लोव्स लिए हैं और इन लहसुन को हमें तवे पे इस स्टर करके रोस्ट कर लेना है। आप इसको डायरेक्ट फ्लेम पे भी कर सकते हैं, बट उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इस तरह से मैं इसमें रोस्ट कर रही हूँ। और जब ये रोस्ट हो जाएं तो आपको जो आपने चूरा रेडी किया है उसका हाफ पोर्शन लेकर के आप एक ग्राइंडर में ऐड करें। साथ ही में आप ऐड करें लहसुन की कलियां जो आपने रोस्ट की हैं। साथ ही में आप इसमें ऐड करें half teaspoon red chilli powder and half teaspoon salt, नमक। तो इनको आप अच्छे से पीस लें।
ग्राइंडर में। तो आप देखेंगे कि आपका जो एक गार्लिक चटनी, ड्राई गार्लिक चटनी जिसको बोलते हैं, वो रेडी हो गई है। तो ये vada pav में ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो गाइज़ ये हमको ज़रूर रेडी करनी है। तो चलिए अब मैं vada pav स्टार्ट करती हूँ बनाना। तो उसके लिए मैंने एक पाव लिया है, उसको मैं इस तरह से स्लिट कर लूँगी। आपको बिल्कुल हटाना नहीं है, कट नहीं करना है इसको, ओनली स्लिट करना है। और इसमें आप स्प्रेड कर दें, अगर आपको ऑप्शनल है वन टीस्पून ग्रीन चटनी अगर आप ऐड करना चाहें तो। और साथ ही में आप इसमें हाफ़ टी स्पून जो आपने गार्लिक चटनी रेडी की है वो आप इसमें स्प्रेड कर दें और जो आपका पाव है वो आप सेंटर पे रख दें और उसमें थोड़ा सा चूरा डाल दें। तो इस तरह से हमारा vada pav रेडी है। तो तो फ्रेंड्स जो ये ग्रीन चटनी है अगर आप चाहें तो पाव में भी स्प्रेड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप साथ में पाव के साथ भी इसको सर्व करते हैं, कर सकते हैं। जैसे कि मैं अलग से सर्व कर रही हूँ, it's totally up to you. Guys ये आपका vada pav रेडी है, अब आप इसको सर्व करें और ये बताएं मुझे कि आपको कैसा लगा और मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.